What does this sign mean? इस इशारे का क्या मतलब है? Several bends in the road ahead, आगे रोड में कई मोड़ हैं, तो इसका दुरुस्त जवाब नंबर एक रहेगा। Which sign warns of left hand lane closed ahead? इनमें से कौन सा इशारा ख़बरदार कर रहा है कि आगे लेफ़्ट लेन बंद है? तो इसका भी नंबर एक जवाब है, लेफ़्ट लेन बंद है तो करेक्ट लेन का इस्तेमाल करना चाहिए। Which sign means the road ahead is uneven? इनमें से कौन से इशारे का मतलब है कि आगे रोड ना हमवार है? तो इसका भी नंबर एक जवाब दुरुस्त है, ये भी ख़बरदार करने वाला इशारा है। Which sign means it is allowed to make a U turn ahead? कौन से इशारे का मतलब है कि आगे आप यू टर्न कर सकते हैं? तो इसका नंबर तीन जवाब दुरुस्त है, ये वार्निंग साइन है और इसके अंदर यू टर्न का निशान दिखाया गया है। What does this sign mean? इस इशारे का क्या मतलब है? तो इसका नंबर एक जवाब दुरुस्त है, Vehicle must stop and give way. गाड़ी को लाजमी रुकना चाहिए और लाजमी रास्ता देना चाहिए, ये कंट्रोल करने वाला इशारा है। What does this sign mean? इस इशारे का क्या मतलब है? तो इसका नंबर दो जवाब दुरुस्त है, Lane closed to traffic, lane बंद है आगे ट्रैफिक के लिए, तो ये ज़्यादातर हाई स्पीड रोड पे मिलेगा। This sign means end of dual carriageway. इस इशारे का मतलब है कि आगे दो सड़कें ख़त्म हो रही हैं, ये भी ख़बरदार करने वाला इशारा है, तो इसका सही जवाब नंबर दो होगा। What does this sign mean? इस इशारे का क्या मतलब है? तो इसका नंबर दो जवाब दुरुस्त है, There is a bend to the right ahead, slow down. आगे रोड में दाएं जानिब मोड़ है, आहिस्ता रफ्तार कर लें। What does this sign mean? इस इशारे का क्या मतलब है? T intersection ahead, slow down, आगे तकाता है, आहिस्ता रफ्तार करें। This sign show that, ये साइन दिखाता है the next exit is Al Safa to the left, अगला एग्ज़िट बाएं जानिब अल सफ़ा है, तो इसका नंबर एक जवाब दुरुस्त है।
What does this sign mean? इस इशारे का क्या मतलब है? तो इसका नंबर तीन जवाब दुरुस्त है, you must not turn left, आपको बाएं जानिब मुड़ना मना है। What does this sign mean? इस इशारे का क्या मतलब है? तो इसका दुरुस्त जवाब नंबर एक है, the road ahead narrows, road आगे दाएं जानिब से तंग हो रहा है। What does this sign mean? इस इशारे का क्या मतलब है? तो इसका नंबर दो जवाब दुरुस्त है, राइट लेन क्लोजर अहेड, आगे दाएं लेन ख़त्म हो रही है। When you are driving behind a truck it is best to drive. जब आप truck के पीछे गाड़ी चला रहे होते हैं तो बेहतरीन है, बेस्ट है कि कहाँ पे ड्राइव करना चाहिए। नंबर तीन जवाब दुरुस्त है, truck से दूर रखें ताकि truck ड्राइवर आपको पीछे वाले शीशों में देख सके। What does this sign mean? इस इशारे का क्या मतलब है? तो नंबर एक जवाब दुरुस्त है, prohibits exceeding the 80 kilometre per hour speed limit, 80 kilometre फ़ी घंटा की रफ्तार से ऊपर जाना मना है, ये ममानत करने वाला इशारा है। Keeping a record of each driving lesson is good because हर ड्राइविंग के लेसन का रिकॉर्ड पास रखना अच्छा होता है। नंबर एक, you can check that you have practised a wide range of driving condition, आप देख सकते हो जो आपने मुख्तलिफ़ हालात में ड्राइविंग की प्रैक्टिस की। आप गाड़ी ए चला रहे हैं और सामने से कोई गाड़ी नहीं आ रही, तो कौन से डायाग्राम में दिखाया गया है कि आपको ओवरटेक करने की इजाज़त है? तो इसका नंबर तीन जवाब दुरुस्त है। वो क्यों है? क्योंकि गैर मुसलसल लकीर आपकी जानिब है। आप ओवरटेक कर रहे हैं वन वे रोड पे तो कभी महफूज अपनी लेन में वापस आ सकते हैं। तो इसका नंबर दो जवाब दुरुस्त है कि उस वक्त तक इंतज़ार करें जब तक आपको उस गाड़ी की दोनों हेडलाइट सेंटर मिरर में दिखाई ना दें। जब आपको दोनों हेडलाइट सेंटर मिरर में दिखाई देंगी तो आप अपनी लेन में वापस आ सकते हैं। नंबर दो जवाब दुरुस्त है। You are dazzled by the light of an oncoming vehicle, you should. आप सामने से आने वाली गाड़ी की हेडलाइट से चकरा गए हैं तो आपको क्या करना चाहिए? नंबर तीन जवाब दुरुस्त है, slow down and move to the right if safe to do so. Slow down करें, आहिस्ता करें और राइट साइड में मूव करें अगर महफूज हो तो। You wish to overtake safely on a two way road, you must not overtake if. आप टू वे ट्रैफिक में ओवरटेक करना चाहते हैं, आपको लाजमी ओवरटेक नहीं करना चाहिए। कौन सी जगह पे? अगर वहाँ पर दो गाड़ी मुसलसल लकीरें रोड के दरमियान में हों। When must you drive with your headlights and tail lights on? आपको कभी अपनी गाड़ी की हेडलाइट्स और टेल लाइट्स ऑन करके ड्राइव करनी चाहिए। नंबर तीन जवाब दुरुस्त है, सूरज गरूब होने से सूरज निकलने तक या मौसमी हालात अच्छे ना हों, रोशनी कम हो जाए। तो नंबर तीन जवाब दुरुस्त है।
आप गाड़ी चला रहे हैं इंटरसेक्शन की तरफ जहां पर लाइट ग्रीन है और आपने देखा कि ट्रैफिक ब्लॉक है इंटरसेक्शन में, तो आपको क्या करना चाहिए? तो नंबर तीन जवाब दुरुस्त है, रुक जाएं, इंतज़ार करें जब तक इंटरसेक्शन क्लियर ना हो जाए, तब तक आप इंतज़ार करते रहें और जब आपको सिग्नल ग्रीन मिलेगा तो अपना एग्ज़िट क्लियर देख के प्रोसीड करें। You are about to make a U turn, you must have a clear view of traffic on the road. आप यू टर्न करने वाले हैं तो आपको लाजमी है कि ट्रैफिक का व्यू क्लियर हो रोड के ऊपर। तो नंबर तीन जवाब दुरुस्त है, दोनों अतराफ में। How should you leave a freeway? आपको फ्री वे से कैसे उतरना चाहिए? नंबर तीन जवाब दुरुस्त है, be in the correct lane, signal and adjust your speed when on an exit ramp. Correct lane में आ जाएं, इशारा लगाएं और अपनी रफ्तार को एडजस्ट करें जब आप एग्जिट रैंप के पास आते हैं। You are approaching a stop sign, when must you stop? आप स्टॉप साइन पे पहुंच रहे हैं, आपको लाजमी कभी रुकना चाहिए। तो नंबर एक जवाब दुरुस्त है, always even if there is no other traffic. हमेशा आपको रुकना है अगरचे वहाँ पर दूसरी ट्रैफिक ना हो। You want to drive straight through an intersection where there are no lights or signs, you must give way to. आप स्ट्रेट ड्राइव करना चाहते हैं इंटरसेक्शन से जहां पर लाइट्स और साइन नहीं है, तो आपको लाजमी रास्ता देना चाहिए। तो नंबर एक जवाब दुरुस्त है, any vehicle on your left, कोई गाड़ी आपके बाएं जानिब से आ रही हो। A yellow traffic light means that you must. एक पीली ट्रैफिक लाइट का मतलब है कि आप लाज़म। तो नंबर दो जवाब दुरुस्त है, stop providing it is safe to do so, रुक जाएं अगर रुकना महफूज हो तो। पैदल चलने वाले लाइट इस्तेमाल कर रहे हैं रोड क्रॉस करने के लिए जिस तरफ आप मुड़ रहे हैं, तो आपको कभी लाजमी रास्ता देना चाहिए पैदल चलने वाले को। तो नंबर दो जवाब दुरुस्त है, ऑलवेज, हमेशा पैदल चलने वाले को रास्ता देना चाहिए। There is a single white broken line painted in the center of a two-way road. Where must you drive? वहाँ पर एक सिंगल वाइट कलर की गैर मुसलसल लकीर रोड के दरमियान में पेंटेड है टू वे ट्रैफिक में, तो आपको लाज़म ड्राइव करना चाहिए। तो नंबर तीन जवाब दुरुस्त है, you must keep to the right of the line, आपको लाज़म है कि लाइन के राइट साइड में रखें गाड़ी को। A red traffic light means, red traffic light का क्या मतलब है? तो नंबर एक जवाब दुरुस्त है, you must stop and wait, आपको लाजमी रुकना है और इंतज़ार करना है। How should you drive into a bend in the road? आपको कैसे ड्राइव करना चाहिए मोड़ के ऊपर? तो इसका नंबर दो जवाब दुरुस्त है, स्लो डाउन ग्रेजुअली, अपनी गाड़ी की रफ्तार आहिस्ता करें।
What is the speed limit in a residential area with single lane where there are no speed limit sign? तो रिहायशी एरिया की रफ्तार कितनी होगी जहां पर सिंगल लेन हो और साइन बोर्ड ना लगा हो? तो इसका नंबर दो जवाब दुरुस्त है, चालीस किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार होगी। At what speed should you travel on the road? आपको कितनी रफ्तार से रोड के ऊपर सफ़र करना चाहिए? तो इसका नंबर तीन जवाब दुरुस्त है, at a speed shown on speed limit sign or slower depending on the road condition. जो स्पीड लिमिट साइन बोर्ड में दिखाई दी गई है या फिर रोड की हालात के मुताबिक। Just before you enter an intersection the traffic signal turns red, what should you do? Intersection में दाखिल होने से पहले ट्रैफिक लाइट रेड होगी तो आपको क्या करना चाहिए? तो नंबर एक जवाब दुरुस्त है, स्टॉप, रुकना चाहिए। Driving under the influence of alcohol is dangerous and शराब के ज़ेर असर गाड़ी चलाना ख़तरनाक होता है। नंबर एक, यूएई ट्रैफिक लॉ प्रोहिबिटेड, यूएई का ट्रैफिक कानून इसकी ममानत करता है। Driving under the influence of alcohol is punishable by, शराब के ज़ेर असर गाड़ी चलाने की सज़ा क्या है? 24 black points plus fines by court, 24 black point हैं और अदालत जुर्माना करेगी। तो नंबर तीन जवाब दुरुस्त है। You will be a safer driver if you drive just a little bit slower because आप एक महफूज ड्राइवर होंगे अगर आप थोड़ा आहिस्तगी के साथ ड्राइविंग करेंगे क्योंकि नंबर तीन जवाब दुरुस्त है, you can respond to hazards by slowing down quicker, आप खतरात का जवाब दे सकते हो आहिस्ता गाड़ी चला के जल्दी से। Looking at the diagram, if vehicle A stop now, vehicle B may crash into it. How could the risk of a crash like this be avoided? इस डायग्राम में देखें, अगर एक गाड़ी अभी रुक जाती है और बी गाड़ी उसके साथ क्रैश हो जाएगी तो इस तरह के एक्सीडेंट के ख़तरात से कैसे बचा जा सकता है? तो इसका नंबर एक जवाब दुरुस्त होगा, दोनों गाड़ियों को ज़रूरत होगी ट्रैवल करने की उस रफ्तार से जो उनको अलो करे सेफली इंटरसेक्शन पे रुकने के लिए। Which of the following will make you a more dangerous driver? इनमें से कौन सी चीज़ आपको ज़्यादा ख़तरनाक ड्राइवर बना देगी? तो नंबर तीन जवाब दुरुस्त है, drinking alcohol and also taking certain medicines, शराब पीना और उसके साथ नशा आवर अद्वियात का कसरत से इस्तेमाल करना। तो नंबर तीन जवाब दुरुस्त है।
Speeding increases the risk of a crash because, speed बढ़ाने से एक्सीडेंट के ख़तरात भी बढ़ जाते हैं। तो नंबर तीन जवाब दुरुस्त है, the faster you drive the longer it will take you to stop. जितना तेज़ आप गाड़ी चलाओगे उतना ही ज़्यादा टाइम दरकार होगा रुकने के लिए। Driving is more dangerous if you, driving ज़्यादा ख़तरनाक होगी अगर आप, नंबर तीन जवाब दुरुस्त है, adjust the radio और talk on a mobile phone as you drive. आप रेडियो एडजस्ट करते हैं और मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं गाड़ी चलाते हुए। Which of the following is more important, इनमें से क्या ज़्यादा ज़रूरी है? नंबर एक, लुकिंग अहेड फॉर हैज़र्ड्स, आगे ख़तरात को देखना। तो नंबर एक जवाब दुरुस्त है। The picture shows red traffic light, this mean, इस तस्वीर में रेड ट्रैफिक लाइट दिखाई गई है और इसका क्या मतलब है? तो नंबर दो जवाब दुरुस्त है, यू मस्ट स्टॉप, आपको लाज़म रुकना है। One of the difficulties of driving is, driving की मुश्किलात में से एक है। तो इसका नंबर दो जवाब दुरुस्त है, predicting what other drivers will do, अंदाज़ा लगाना कि दूसरे ड्राइवर्स आगे क्या करने वाले हैं। What does sign mean, इस इशारे का क्या मतलब है? तो इसका दुरुस्त जवाब नंबर तीन है, टनल अहेड, आगे सुरंग है। If you are driving a pickup truck you should, अगर आप ड्राइविंग कर रहे हैं पिकअप या truck तो आपको चाहिए। तो इसका करेक्ट आंसर है cover your load to stop it moving around, load को कवर करें ताकि लोड इधर उधर हरकत ना करे। Extra care must be taken when driving near schools because, ज़्यादा एहतियात बरतनी चाहिए जब आप स्कूल के नज़दीकी एरिया में ड्राइविंग कर रहे होते हैं। तो इसका नंबर एक जवाब दुरुस्त है, young kids may cross the road without looking, छोटे बच्चे रोड क्रॉस कर सकते हैं बिना इधर उधर देखे। Placing the baby car seat at the rear seat is safer because, बच्चों की सीट पीछे रखना महफूज जाना जाता है क्योंकि नंबर एक, front passenger air bag may deploy and injure the baby, अगला पैसेंजर एयर बैग फटने से शायद बच्चा ज़ख्मी हो सकता है। If your car breaks down you should, अगर आपकी गाड़ी ब्रेक डाउन हो जाती है, ख़राब हो जाती है तो आपको चाहिए नंबर एक, warn other drivers by using hazard lights, दूसरे ड्राइवरों को ख़बरदार करें इमरजेंसी सिग्नल ऑन करके।
When must you drive with lights on? आपको कभी ज़रूरी है गाड़ी की हेडलाइट्स ऑन करके गाड़ी चलाना? तो इसका करेक्ट आंसर है फ्रॉम सनसेट टू सनराइज़। सूरज गरूब होने से सूरज निकलने तक आपने गाड़ी की हेडलाइट ऑन रखनी है। You are driving car A, do not cut in front of the truck because. आप गाड़ी ए चला रहे हैं, आपको कट मार के truck के सामने नहीं आना चाहिए क्योंकि। तो इसका नंबर तीन जवाब दुरुस्त है, trucks need plenty of space to stop. Trucks को रुकने के लिए ज़्यादा जगह दरकार होती है। You are in a crash, the police are not in attendance, someone is injured, what should you do? आपकी गाड़ी एक्सीडेंट हो जाती है और पुलिस ऑफिसर वहाँ पर मौजूद नहीं है और कोई बंदा ज़ख्मी हो जाता है, तो आपको क्या करना चाहिए? नंबर दो जवाब दुरुस्त है, report the crash to the nearest police station. Accident की इतला करीबी पुलिस स्टेशन में दीजिए। You are driving in a heavy traffic, your lane is blocked by vehicle turning left, what should you do? आप हैवी ट्रैफिक में गाड़ी चला रहे हैं और आपकी लेन ब्लॉक है, जो गाड़ियाँ लेफ़्ट टर्न कर रही हैं, तो आपको क्या करना चाहिए? Wait until the vehicle turn then proceed. इंतज़ार करें जब तक गाड़ियाँ टर्न करें, फिर आप आगे प्रोसीड करें। You are driving vehicle A, why must you give way? आप गाड़ी ए चला रहे हैं, आपको क्यों लाजमी रास्ता देना चाहिए? तो इसका नंबर तीन जवाब दुरुस्त है, because law requires it and it is the safe thing to do. क्योंकि कानूनन उनको रास्ता देना चाहिए और यही करना महफूज है। You are driving vehicle A, what can you do to make it safer to cross the intersection? आप एक गाड़ी चला रहे हैं और आप कैसे महफूज तौर पर इस इंटरसेक्शन को क्रॉस कर सकते हैं? तो नंबर एक जवाब दुरुस्त है, make eye contact with other drivers to get an idea of what vehicle B will do. गाड़ी बी के ड्राइवर से आंखें चार करें और अंदाज़ा लगाएं कि वो क्या करने वाला है। Vehicle A give way to vehicle B, which vehicle has the priority here? गाड़ी ए ने गाड़ी बी को रास्ता दिया, कौन सी गाड़ी की यहाँ पर तरजीह थी? तो नंबर दो जवाब दुरुस्त है, व्हीकल ए है हैज़ द प्रायोरिटी। गाड़ी ए का राइट ऑफ वे था, उसकी तरजीह थी क्योंकि वो सीधा जा रहा है। You are driving vehicle A, when can you overtake? आप गाड़ी ए चला रहे हैं, आप कभी ओवरटेक कर सकते हैं? नंबर दो जवाब दुरुस्त है, when you have a clear view of the road ahead. जब आपको आगे से रोड सिर्फ साफ दिखाई दे तब आप ओवरटेक कर सकते हैं क्योंकि वहाँ पर सॉलिड लाइन है और मोड़ भी है। इस डायग्राम में देखें, आप ड्राइविंग कर रहे हैं, एक गाड़ी 120 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार का रोड है जिसमें कई लाइनें हैं, तो आप लेन तब्दील करना चाहते हैं, तो आप कैसे महफूज तौर पर लेन तब्दील कर सकते हैं? तो इसका एक नंबर जवाब दुरुस्त है, give way to vehicle B, रास्ता दें गाड़ी बी को।
You are driving vehicle A and want to overtake vehicle B, what should you do? आप ए गाड़ी चला रहे हैं और बी गाड़ी को ओवरटेक करना चाहते हैं तो आपको क्या करना चाहिए? तो नंबर एक जवाब दुरुस्त है, wait for vehicle B to move to the right lane and then overtake on the left. इंतज़ार करें गाड़ी बी का, जब वो राइट लेन में मूव हो जाएं तो लेफ़्ट से ओवरटेक कर लीजिए। You are driving vehicle A, what is difficult to जज when you want to overtake? आप ए गाड़ी चला रहे हैं, क्या मुश्किल है जज करना जब आप ओवरटेक करना चाहो? तो नंबर दो जवाब दुरुस्त है, the speed of vehicle C. गाड़ी सी की स्पीड जज करना मुश्किल होगा क्योंकि वो अपोजिट डायरेक्शन से आ रही है। Which vehicles should signal to leave the roundabout if practical? कौन सी गाड़ियों को सिग्नल देना चाहिए राउंड अबाउट से निकलते समय? तो इसका एक नंबर जवाब दुरुस्त है, both vehicles A and vehicle B दोनों को सिग्नल देना चाहिए जब राउंड अबाउट से बाहर निकलेंगे। You are driving vehicle A, how can you turn safely? आप ए गाड़ी चला रहे हैं, आप कैसे महफूज राइट टर्न कर सकते हैं सेफली? तो नंबर दो जवाब दुरुस्त है, slow down, drive past vehicle B then signal and turn. Slow down करें, आस्ता करें और गाड़ी बी को पास करने के बाद सिग्नल लगा के दाएं मुड़ जाएं। You are driving vehicle A, what should you do as you enter the freeway? आप गाड़ी ए चला रहे हैं, आपको क्या करना चाहिए जब आप फ्री वे पे दाखिल होंगे? तो इसका एक नंबर जवाब दुरुस्त है, adjust your speed to match the freeway traffic. अपनी गाड़ी की रफ्तार को एडजस्ट करें फ्री वे की स्पीड के साथ जब आप फ्री वे पे दाखिल होंगे। You are driving on a multi lane freeway, when should you drive in the left lane? आप मल्टी लेन रोड पे गाड़ी चला रहे हैं, मतलब फ्री वे पे गाड़ी चला रहे हैं और आपको कभी लेफ़्ट लेन में जाना चाहिए। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? नंबर एक, ओनली टू ओवरटेक, सिर्फ ओवरटेक करने के लिए। Which of these vehicles are permitted to turn right? कौन सी गाड़ियों को दाएं तरफ मुड़ने की इजाज़त है? तो इसका नंबर एक जवाब दुरुस्त है, vehicle A and vehicle B only. A और बी दोनों दाएं जानिब मुड़ सकती हैं क्योंकि रोड मार्किंग है दाएं मुड़ने के लिए। You are driving vehicle A, you want to turn left, which lane should you turn into? आप गाड़ी ए चला रहे हैं और आप लेफ़्ट टर्न करना चाहते हैं, कौन सी लेन में आपको दाखिल होना चाहिए? तो नंबर एक जवाब दुरुस्त है, लेन नंबर थ्री में, क्योंकि आप एक्सट्रीम लेफ़्ट से एक्सट्रीम लेफ़्ट लेन में ही दाखिल होंगे। Each of these vehicles is about to turn right at the roundabout. Which vehicle is in the correct and safer position to turn right? दोनों गाड़ियां राउंडअबाउट से दाएं जानिब मुड़ रही हैं, कौन सी गाड़ी करेक्ट और सेफ पोजीशन में राइट टर्न कर रही है? तो व्हीकल बी ओनली।
Which vehicle is taking the safest path? कौन सी गाड़ी महफूज रास्ते पे जा रही है राउंड अबाउट में? तो व्हीकल ए जो है वो करेक्ट आंसर है। गाड़ी ए जो है वो लेफ़्ट लेन से एंटर हो रही है और लेफ़्ट लेन में ही एग्जिट कर रही है। You are the driver of vehicle A, you are parked and about to enter the stream of traffic, you must give way to. आप गाड़ी ए चला रहे हैं, आपने यहाँ पर गाड़ी पार्क की और दोबारा आप रोड के ऊपर आना चाहते हैं तो आपको लाजमी रास्ता देना चाहिए। तो इसका जवाब नंबर तीन दुरुस्त है, both the bike rider and vehicle B, दोनों को, गाड़ी बी को और राइडर को। You are driving vehicle A, how should you complete your turn? आप गाड़ी ए चला रहे हैं, आपको अपना टर्न कैसे मुकम्मल करना चाहिए? तो नंबर दो जवाब दुरुस्त है, you should enter the intersection slowly and give way to the pedestrian. आपको इंटरसेक्शन में आहिस्ता रफ्तार से दाखिल होना चाहिए और रास्ता देना चाहिए पैदल चलने वाले को। Which vehicle should go first? कौन सी गाड़ी को पहले जाना चाहिए? तो बी जवाब दुरुस्त है, गाड़ी बी को पहले जाना चाहिए क्योंकि सी के सामने स्टॉप लाइन है और गाड़ी ए लेफ़्ट टर्न कर रही है। तो इसका दुरुस्त जवाब गाड़ी बी रहेगा, व्हीकल बी पहले जाएगी। You are driving vehicle A, who must you give way to? आप गाड़ी ए चला रहे हैं, आप किसको रास्ता देंगे? तो जवाब दुरुस्त है व्हीकल सी ओनली, सिर्फ सी गाड़ी को, क्योंकि सी गाड़ी सीधा जा रही है, बी गाड़ी के सामने स्टॉप लाइन है और करेक्ट आंसर व्हीकल सी है सिर्फ। Which vehicle must give way? कौन सी गाड़ी को रास्ता देना चाहिए यहाँ पर? तो जवाब नंबर दो दुरुस्त है, व्हीकल बी को सिर्फ, क्योंकि व्हीकल बी के सामने स्टॉप लाइन है और व्हीकल ए स्ट्रेट जा रही है, तो इसलिए गाड़ी बी को यहाँ पर रुकना है और रास्ता देना है। You are driving vehicle A, what should you do? आप गाड़ी ए चला रहे हैं और आपको क्या करना चाहिए? तो नंबर एक जवाब दुरुस्त है, continues to make the turn if it is safe to do so. आप अपना टर्न कंटिन्यूज मुकम्मल कीजिए अगर महफूज हो तो। Which vehicle must give way? कौन सी गाड़ी को यहाँ पर रास्ता देना लाज़म है? तो नंबर दो जवाब दुरुस्त है, व्हीकल बी को। व्हीकल बी क्यों रास्ता देगी व्हीकल ए को? क्योंकि व्हीकल बी के सामने स्टॉप लाइन है और वो टर्न भी कर रही है, इसलिए गाड़ी ए पहले जाएगी, गाड़ी बी बाद में जाएगी। Which vehicle must give way? कौन सी गाड़ी को रास्ता देना लाजमी है? तो इसका भी नंबर दो जवाब दुरुस्त है, व्हीकल बी को, क्योंकि व्हीकल बी के सामने स्टॉप लाइन है और व्हीकल ए स्ट्रेट जा रही है, तो व्हीकल बी को लाजमी रुकना पड़ेगा, रास्ता देना होगा।
Between vehicle A and B which has priority and why? A और बी गाड़ी के दरमियान किसका हक है और क्यों है? नंबर एक जवाब दुरुस्त है B because vehicle A is facing a stop sign. B का हक है क्योंकि ए गाड़ी के सामने स्टॉप लाइन और स्टॉप साइन है। Which vehicle must give way? कौन सी गाड़ी यहाँ पर लाजम रास्ता देगी? तो नंबर दो जवाब दुरुस्त है व्हीकल बी। व्हीकल बी क्यों रास्ता देगी व्हीकल ए को? क्योंकि व्हीकल बी के सामने स्टॉप लाइन है और व्हीकल ए स्ट्रेट जा रही है, सीधा जा रही है, इसलिए व्हीकल बी लाजमी रोकेगी। You are driving vehicle A, what is the safest way to leave the roundabout? आप गाड़ी ए चला रहे हैं और क्या महफूज रहेगा जब आप राउंड अबाउट से बाहर निकलेंगे? तो इसका नंबर तीन जवाब दुरुस्त है stay in the left lane as you leave. आप लेफ़्ट लेन में ही रहेंगे जब आप राउंड अबाउट से बाहर निकलेंगे। तो करेक्ट आंसर नंबर थ्री है। You are driving vehicle A, which vehicles must you give way to? आप ए गाड़ी चला रहे हैं, कौन सी गाड़ियों को रास्ता देना होगा? तो नंबर तीन जवाब दुरुस्त है व्हीकल सी ओनली। आप सिर्फ व्हीकल सी को रास्ता देंगे क्योंकि उसके सामने कोई साइन नहीं है। You are driving vehicle A, you must give way to. आप एक गाड़ी चला रहे हैं, आपको लाजमी रास्ता देना है। तो नंबर तीन जवाब दुरुस्त है both the pedestrian and the motorcycle. दोनों को रास्ता देंगे, पैदल चलने वाले को भी और मोटरसाइकिल सवार को भी। Why should vehicle A give way to vehicle B? क्यों गाड़ी ए को रास्ता देना चाहिए गाड़ी बी को? तो इसका एक नंबर जवाब दुरुस्त है because vehicle A is facing a stop line. क्योंकि ए गाड़ी के सामने स्टॉप लाइन है, इसलिए गाड़ी बी पहले जाएगी। You are driving vehicle A, you must give way to. आप गाड़ी ए चला रहे हैं, आप लाजमी रास्ता देंगे। किसको? Both vehicles B and vehicle C. दोनों गाड़ियों को, बी को और सी को, क्योंकि ए के सामने स्टॉप लाइन है। You are driving vehicle A, you must give way to. आप ए गाड़ी चला रहे हैं, आप लाजमी रास्ता देंगे। नंबर तीन, both the biker bike rider and the pedestrian. आप बाइक राइडर को भी रास्ता देंगे और पैदल चलने वाले को भी रास्ता देंगे। You are driving vehicle A, you must give way to. आप ए गाड़ी चला रहे हैं, आप लाजमी रास्ता देंगे। नंबर तीन जवाब दुरुस्त है both vehicle B and vehicle C. दोनों गाड़ियों को रास्ता देंगे, बी को और सी को।
You are driving vehicle A, you must give way to. आप ए गाड़ी चला रहे हैं, आपने लाजमी रास्ता देना है। तो नंबर तीन जवाब दुरुस्त है, both the bike rider and the pedestrian, bike rider को और पैदल चलने वाले दोनों को। Who must give way, यहाँ पर कौन लाजमी रास्ता देगा? तो नंबर एक जवाब दुरुस्त है, vehicle B must give way to vehicle A. Vehicle B का ड्राइवर लाजमी रास्ता देगा व्हीकल ए के ड्राइवर को, क्योंकि व्हीकल बी के सामने स्टॉप लाइन है। You are driving vehicle A, do you need to give way to other vehicles. आप ए गाड़ी चला रहे हैं, क्या आपको रास्ता देने की ज़रूरत है दूसरी गाड़ियों को? तो नंबर तीन जवाब दुरुस्त है, neither vehicle B nor vehicle C. आप किसी को भी रास्ता नहीं देंगे क्योंकि आप स्ट्रेट जा रहे हैं। Which vehicles must give way, कौन सी गाड़ियों को रास्ता लाजमी देना चाहिए? तो नंबर एक जवाब दुरुस्त है, vehicle A and C. A और सी दोनों रास्ता देंगे क्योंकि दोनों के सामने गिव वे लाइन और गिव वे साइन है। Looking at the diagram which vehicle can turn first. इस डायग्राम में देखें कौन सी गाड़ी पहले मुड़ सकती है। तो इसका दुरुस्त जवाब बी है। बी गाड़ी पहले मुड़ सकती है क्योंकि ए गाड़ी के सामने गिव वे लाइन है, तो ए गाड़ी रास्ता देगी बी गाड़ी को। तो यहाँ पर दो पीली गाड़ी लकीरें हैं रोड के दरमियान में, क्या आपको इजाज़त है इन लाइनों को अबूर करने की, ओवरटेक करने के लिए? तो नंबर तीन जवाब दुरुस्त है, no you must not cross the line to overtake. आपको किसी सूरत में भी ओवरटेक करने की इजाज़त नहीं होगी। कौन सा इशारा ख़बरदार करता है कि आगे बाएं हाथ वाली लाइन बंद है? तो इसका ए जवाब दुरुस्त है और बी का मतलब है आगे सड़क बाएं जानिब से तंग हो रही है, और सी का मतलब है बाएं मुड़ना मना है। कौन से साइन का मतलब है कि आप आगे यू टर्न कर सकते हैं? तो इसका ए जवाब दुरुस्त है और बी का मतलब है यू टर्न करना मना है, और सी का मतलब है कि आगे राउंड अबाउट है। कौन से साइन का मतलब है कि आपको लाज़म इस एरिया में गाड़ी को स्टॉप नहीं करना? तो इसका ए जवाब दुरुस्त है और बी का मतलब है कि आपको लाज़मी रुकना है, और सी का मतलब है कि आगे स्टॉप साइन आ रहा है, यानी आगे आपको रुकना है। कौन सा साइन आपको हुक्म देता है कि लाज़मी रास्ता देना है? तो इसका सी जवाब दुरुस्त है और बी का मतलब है आपको आगे रास्ता देना है, और ए का मतलब है आगे दीगर ख़तरात हैं।
इस इशारे का क्या मतलब है? ए आगे ख़तरात हैं, बी आगे लो ब्रिज है, सी आगे सुरंग है। तो इसका नंबर तीन जवाब दुरुस्त है। ये ख़बरदार करने वाला इशारा है। कौन से इशारे का मतलब है कि यू टर्न करना मना है? तो इसका ए जवाब दुरुस्त है और बी का मतलब है आगे यू टर्न है और सी का मतलब है कि लाज़म बाएं जानिब गाड़ी को रखें। इस इशारे का मतलब है रुकना। कौन सी कैटेगरी से ये साइन ताल्लुक़ रखता है? तो इसका जवाब सी दुरुस्त है। ये कंट्रोल करने वाला इशारा है, ट्रैफिक को कंट्रोल करता है या मुनज़्ज़म करता है। आपको लाजमी रुकना है ये इशारा देखने के बाद। तो इसका सही जवाब बी है और ए का मतलब है आगे ट्रैफिक सिग्नल है और सी का मतलब है आगे स्टॉप साइन है। कौन सा इशारा ओवरटेक करने की ममानत करता है? तो इसका ए जवाब दुरुस्त है और बी का मतलब है दाईं लेन आगे ख़त्म हो रही है और सी का मतलब है जाने वाली गाड़ियों की तरजीह है आने वाली गाड़ियों पर। कौन से इशारे का मतलब है कि सिर्फ आगे जाना है या सीधा जाना है? तो इसका सी जवाब दुरुस्त है। सी लाजमी करने वाला इशारा है, बी कंट्रोल करने वाला इशारा है और ए का मतलब है बड़ी शाहराह का आगाज़ हो गया है, ये भी कंट्रोल साइन है।
जब आप ग्रीन ट्रैफिक लाइट की तरफ जा रहे होते हैं तो आपको चाहिए ए कंटिन्यूज़ आगे जाएं और रुकने के लिए भी तैयार रहें, बी अपनी स्पीड को बढ़ाएं, सी कम स्पीड वाली लेन का इस्तेमाल करें। तो इसका ए जवाब दुरुस्त है।
इस इशारे का मतलब है कि आपने लाज़म लेफ़्ट साइड में रखना है। तो कौन सा इशारा है? ऑप्शन सी दुरुस्त है। बी का मतलब है बाएं जानिब मुड़ना मना है। ए का मतलब है आगे दाईं लेन बंद है, दुरुस्त लेन का इस्तेमाल करें। कौन से इशारे का मतलब है साइकिलिस्ट का दाखिला ममनू है? तो इसका सी जवाब दुरुस्त है और बी का मतलब है पैदल चलने वाले का दाखिला मना है और ए का मतलब है सामान वाली गाड़ी का दाखिला मना है। ये तीनों मना करने वाले इशारात हैं। इस इशारे का मतलब है ए आगे यू टर्न है, बी आपको लाज़म यू टर्न करना है, सी अभी यू टर्न करें। तो इसका ए जवाब दुरुस्त है, आगे यू टर्न है।
आमतौर पर यह इशारा आपको कहाँ पर मिलेगा? तो इसका बी जवाब दुरुस्त है, हॉस्पिटल के पास। ए का मतलब है सुरंग के अंदर और सी का मतलब है स्कूल के पास। तो इसका सही जवाब हॉस्पिटल जोन है। कौन से इशारे का मतलब है कि आपने लाजमन तीरों की समत में सफ़र करना है? तो इसका बी जवाब दुरुस्त है और ए का मतलब है आगे राउंड अबाउट है और सी का मतलब है दाएं जानिब मुड़ना मना है। कौन सा इशारा आपको ख़बरदार करता है कि आगे ख़तरा है? तो इसका सी जवाब दुरुस्त है। बी का मतलब है ख़तरनाक मटेरियल वाला गाड़ी का दाखिला मना है और ए का मतलब है आपने लाजमी रास्ता देना है। इस इशारे का मतलब है ए ओवरटेक नहीं कर सकते, बी आगे रोड बंद है, सी आगे दाखिला मना है। तो इसका बी जवाब दुरुस्त है, आगे रोड बंद है। ये खबरदार करने वाला इशारा है। कौन से साइन का मतलब है कि आपने लाजमी रास्ता देना है? तो इसका बी जवाब दुरुस्त है और ए का मतलब है आपने पैदल चलने वाले को लाजमी रास्ता देना है और सी का मतलब है आपने लाजमी रुकना है। इस इशारे का मतलब है ए आपने लाजमी रुकना है अगरचे रोड साफ़ हो, बी आपने लाजमी रुकना है अगर कोई दूसरी गाड़ी आ रही हो रोड पे, सी आपने लाजमी रुकना है अगर बच्चे रोड क्रॉस कर रहे हों। तो इसका ए जवाब दुरुस्त है। कौन सा साइन आपको ख़बरदार कर रहा है कि आप स्कूल के पास पहुंच रहे हैं? तो इसका सी जवाब दुरुस्त है और बी का मतलब है आगे पैदल चलने वाले को रास्ता देना है और ए का मतलब है आपने पैदल चलने वाले को लाजमी रास्ता देना है। इस ट्रैफिक साइन का मतलब है ए सामान वाली गाड़ियों का जाना मना है, बी बड़ी गाड़ियों को इजाज़त नहीं है मुड़ने की, सी सामान वाली गाड़ियों को इजाज़त नहीं है पार्क करने की। तो इसका ए जवाब दुरुस्त है। कौन से साइन का मतलब है कि ओवरटेक करना मना है? तो इसका ए जवाब दुरुस्त है और बी का मतलब है आगे दाईं लेन ख़त्म हो रही है और सी का मतलब है जाने वाली गाड़ियों की तरजीह है आने वाली गाड़ियों पे।
कौन से साइन का मतलब है कि हैवी गाड़ी को टर्निंग की इजाज़त नहीं है? तो इसका ए जवाब दुरुस्त है और बी का मतलब है सामान वाली गाड़ियों का दाखिला मना है और सी का मतलब है कि ओवरटेक करना मना है। ये तीनों मना करने वाले इशारात हैं। मुसल्लस नुमा इशारात इस्तेमाल होते हैं। ए लाजमी इशारात, बी ख़बरदार करने वाले इशारात, सी मना करने वाले इशारात। तो इसका बी जवाब दुरुस्त है, ये ख़बरदार करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। कौन सा इशारा आपको ख़बरदार करता है कि आगे पैदल चलने वाले का रास्ता है? तो इसका ए जवाब दुरुस्त है और बी का मतलब है कि आगे रोड पर काम हो रहा है और सी का मतलब है कि पैदल चलने वाले का दाखिला मना है। इस इशारे का मतलब है रुकना, तो ये कौन सी किस्म से ताल्लुक़ रखता है? तो इसका बी जवाब दुरुस्त है, कंट्रोल करने वाले इशारात या मुनज़्ज़म करने वाले इशारात। जब आप ये इशारा देखेंगे तो आपको तैयार रहना है, तो इसका बी जवाब दुरुस्त है, रास्ता देने के लिए। तो पैदल चलने वाले को हमेशा रास्ता देना चाहिए।